सेंट्रल बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान amphan, जो कि एक cyclone यानी कि चक्रवात है, लगातार खतरनाक रूप लेता जा रहा है। super cyclone amphan अगले 24 घंटे में भयंकर समुद्री तूफान में तब्दील हो सकता है। उत्तर उड़ीसा और west bengal की सीमा पर स्थल भाग से इसके टकराने का अनुमान लगाया जा रहा है। फिलहाल की कंडीशन में ये तूफान पारादीप बंदरगाह से 1060 किलोमीटर की दूरी पर है। एहतियात के तौर पर निचले इलाकों को खाली कराकर दूसरी जगह शिफ्ट करने की तैयारी की जा रही है और किसी भी विपरीत परिस्थिति से निपटने के लिए एनडीआरएफ को अलर्ट कर दिया गया है। cyclone amphan इस वक्त 20 किलोमीटर की रफ्तार से समुद्र में सक्रिय है और लैंडफॉल के टाइम amphan cyclone की वजह से 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलेगी। कोरोना वायरस महामारी के बीच अचानक आई मौसम विभाग की इस चेतावनी ने कई राज्यों की चिंता को बढ़ा दिया है, क्योंकि मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवाती तूफान amphan आएगा, जिसके चलते अंडमान निकोबार, ओडिशा और west bengal में भारी बारिश हो सकती है। इस साइक्लोन का असर देश के 8 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भारी बारिश और तेज हवाओं के साथ देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा ओडिशा के तटीय इलाकों और पश्चिम बंगाल में भी कुछ स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। वहीं बंगाल की खाड़ी के दक्षिण और सेंट्रल इलाके में न जाने की सलाह दी गई है। साथ ही जो मछुआरे समुद्र के इलाके में गए हैं उन्हें तुरंत वापस लौटने के निर्देश दिए गए हैं। amphan cyclone के लाइव स्टेटस को देखते हुए आंध्र प्रदेश के तटीय इलाके में भी amphan को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। राज्य के इलाकों में भारी बारिश और तेज हवा की चेतावनी दी गई है। इससे पहले दिल्ली एनसीआर में भी मौसम में बदलाव देखा गया और आंधी, बारिश और ओलावृष्टि हुई और दिल्ली एनसीआर सहित देश के कई हिस्सों में आंधी और बारिश की संभावना जताई जा रही है। चक्रवात amphan को देखते हुए ओडिशा के कई जिलों को विशेष सतर्कता बरतने की सलाह दी गई है। वहीं 12 अन्य राज्यों में भी अलर्ट जारी कर दिए गए हैं। सभी सरकारी छुट्टियां रद्द कर दी गई है। मौसम विभाग ने आशंका जताई थी कि शनिवार शाम तक कम दबाव का क्षेत्र चक्रवात में तब्दील हो सकता है और इसके बाद ये उत्तर पश्चिम और रविवार शाम तक उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ सकता है। हालांकि ये कहां पर लैंडफॉल करेगा इसको लेकर कुछ नहीं कहा था। ओडिशा के 4 तटीय जिले बालेश्वर, भद्रक, जगतसिंहपुर, केंद्रपाड़ा के जिलाधीश के साथ चर्चा कर किसी भी परिस्थिति से निपटने के लिए सतर्क रहने को कहा गया है और इन चारों जिलों में विशेष सतर्कता बरतने की सलाह मौसम विभाग ने जारी की है। इसके अलावा मौसम विभाग की माने तो देश में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव है और इस वजह से पहाड़ी क्षेत्र जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के साथ पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मौसम बिगड़ सकता है।
इन राज्यों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और लोगों को घर से बाहर न निकलने की चेतावनी दी गई है। इस चक्रवाती तूफान amphan जहां 17 मई से उत्तर और उत्तर पूर्व की ओर बढ़ने के साथ 18 मई से 20 मई के बीच पश्चिम बंगाल के तट और बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ने की संभावना जताई गई थी, वहीं 20 मई को उत्तरी ओडिशा में भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। amphan cyclone से निपटने के लिए राज्यों की सरकार ने विशेष अलर्ट जारी कर दिए हैं और मछुआरों को समुद्र में न जाने की हिदायत दी गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.